जय हिंद दोस्तों, ताइए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं टेंथ का जो मैथ्स चैप्टर है उसका most important VVI objective question. दोस्तों, अगर आप भी आप भी अगर 2024 में एग्ज़ाम देने वाले हैं और मैथ्स से आपको डर लग रहा है, हम जानते हैं कि अक्सर स्टूडेंट को मैथ्स में जो है वो अक्सर डर लगता है, तो बिल्कुल भी आप लोगों को डरना नहीं है, क्योंकि आज हम आप लोगों के लिए complete chapter wise objective question लेकर आए हैं। ठीक है, जो क्वेश्चन 2024 के लिए 100% लड़ेगा। दोस्तों, आप अगर अभी तक मैथ्स में कुछ भी नहीं पढ़े हैं तो आप लोगों को बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि आज हम चैप्टर वाइज आपको ए टू जेड Objective जो आपके 2024 एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है वो सारा क्वेश्चन बताएंगे। दोस्तों, आज हम आप लोगों को real number यानी कि vastavik sankhya से जितना भी आपका जो पहला चैप्टर है उसका सारा objective question कराने वाले हैं। तो जितने भी स्टूडेंट कमज़ोर से कमज़ोर हैं वो मेरे साथ आ जाइए। एक एक objective question को कैसे ट्रिक के माध्यम से किया जाता है वो सारा चीज़ हम आप लोगों को कंप्लीट बताएंगे। क्लियर ना? तो आ जाइए और एक एक क्वेश्चन को देखिए, काफ़ी शानदार क्वेश्चन है। अगर आपको मैथ्स में अच्छा नंबर लेना है तो ये जितना भी क्वेश्चन लेकर आए हैं ये सभी क्वेश्चन एक बार पढ़ लीजिए, फिर आप लोगों को मैथ्स में कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, चलिए तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक से श्री गणेश करते हैं और जल्दी जल्दी आप लोग अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए। बहुत ही शानदार क्लास होने वाला है और जो इस क्लास में आएगा वही इस बार मैथ्स के पेपर में तबाही मचाएगा। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर एक है, बोला गया है कि निम्नलिखित में से किसका दशमलव प्रसार जो है वो शांत है। देखिए दोस्तों, आप लोगों को शानदार ट्रिक से समझाएंगे। अब यहाँ पर शांत अशांत से हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है और इस बार भी आप लोगों को पूछा जाएगा 2024 में। ठीक है, तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि शांत दशमलव कहते किसको हैं। ठीक है, चलिए काफ़ी ट्रिक के साथ समझाने वाले हैं शांत दशमलव हमारा क्या होता है। ठीक ना दोस्तों, चलिए देखिए शांत दशमलव से पहले हम आपको बता दें, एक चीज़ आपको पता होगा अंश और हर के बारे में। ऊपर हमारा अंश होता है, नीचे हमारा हर होता है। ठीक है, ये तो आप लोगों को पता होगा। दोस्तों अब यहाँ पर आपको ये समझना है, देखिए अंश से हमको कोई मतलब नहीं है, क्लियर ना? अंश से हमको कोई मतलब नहीं है, केवल हमको हर के बारे में समझना है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए हर जो हमारा है, अब हर को जरा गौर से देखिए, हर में क्या समझना है, तो हर में अगर दो कॉमा पाँच या केवल दो, ध्यान दीजिएगा केवल दो उसके बाद केवल पाँच आ जाए तो ये हमारा क्या होता है, शांत दशमलव होता है। अब देखिए ये शांत दशमलव कैसे होता है, एक बार फिर से बताते हैं। हर में अंश से कोई मतलब नहीं है। एक बात और नोट कीजिएगा, अगर यहाँ पर कोई संख्या कट रहा है तो पहले उसको काट दीजिएगा। ठीक है, अगर नहीं कट रहा है तो आपको क्या करना है, हर में आना है, हर को क्या करना है, गुणनखंड के रूप में तोड़ना है। ठीक है, क्वेश्चन भी समझाएंगे, एक एक चीज कॉन्सेप्ट के साथ ट्रिक से कैसे किया जाता है। Objective जो कर लेगा उनका पेपर तो बहुत अच्छा जाएगा। ठीक है, तो ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह है कि हर में अगर दो पाँच आ जाए, दोनों साथ साथ, तो भी हमारा शांत होगा, या अगर केवल दो आ जाए या केवल पाँच आ जाए तो भी हमारा शांत होगा। बस केवल आप लोगों को इतना समझना है। इसके अलावा अगर हर में कुछ भी आ जाए, जैसे कि मान लीजिए दो पाँच तो है लेकिन साथ में जैसे दो पाँच तो है लेकिन साथ में तीन आ गया, तो यहाँ पर ये हमारा क्या हो जाएगा पता है, ये हमारा हो जाएगा अशांत। क्या हो जाएगा? अशांत हो जाएगा, ठीक है, ये हमारा शांत नहीं होगा। क्लियर ना? आइए अब क्वेश्चन को, एक एक क्वेश्चन को समझते हैं और देखिए कैसे ये क्वेश्चन चुटकियों में बनेगा, ठीक है। चलिए, तो हमारा पहला ऑप्शन है तीन बट्टा आठ। अब हम क्या बताएं, कटेगा तो ये तो पहले कटेगा नहीं, क्लियर है। अब क्या कीजिए, आठ को आप गुणनखंड में तोड़िए, तो इसको क्या लिखेंगे, दो गुना दो गुना दो, ये आठ हो गया। अब हम आपको बताए थे ये हर है हमारा, ठीक है, ये क्या है, हर है। अब जैसे ही हर में केवल दो आ जाए तो ये हमारा क्या होता है, ये हमारा शांत होता है, ठीक है, हम आपको बताए थे। या केवल पाँच आ जाए तो भी शांत होगा। उसके अलावा अगर दो पाँच के अलावा कुछ भी आएगा, जैसे तीन चार सात कुछ भी, तो वो हमारा अशांत होगा, ठीक है। चलिए, तो ये तो हमारा शांत हो ही जाएगा, इसमें कहीं पर दिक्कत नहीं है। अब पंद्रह की बात करें तो पंद्रह को तोड़ लीजिए, तो तीन पच्चे पंद्रह होता है, तीन और पाँच इसका गुणनखंड होगा। तो देखिए यहाँ पर ना तो दो है ना ही क्या है, पाँच है, पाँच तो है लेकिन दो नहीं है, उसके अलावा क्या है इसमें तीन है। तो हम क्या बताए थे, दो पाँच के अलावा कुछ भी आ जाए ये हमारा अशांत हो जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा, अशांत हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। उसी तरह से 343 भी नहीं होगा और ना ही 1536 होगा। आप लोग चेक कर लीजिए, दो को हम बता दिए हैं, दो आप लोग खुद से चेक कीजिए, तो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों आप कितना भी कमजोर है ना मैथ्स में, आज के बाद आप लोगों को कहीं पर भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। एक एक क्वेश्चन को केवल गौर से समझिएगा। क्वेश्चन नंबर दो है आपके सामने और यहाँ पर बोला गया है क्वेश्चन नंबर दो में कि निम्न में कौन सा परमेय संख्या है। अब ये परमेय संख्या आपको पता होना चाहिए जो रूट से बाहर निकल जाए, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर सोलह है तो सोलह का वर्गमूल क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, तो ये हमारा रूट से निकल गया। लेकिन यहीं पर अगर बात करें रूट फाइव, तो रूट फाइव हमारा क्या होता है, रूट से बाहर नहीं निकलता है, तो ये हमारा क्या होता है, अपरिमेय होता है। ये क्या होता है, अपरिमेय होता है, क्लियर ना, ये हमारा अपरिमेय होता है। उसी तरह से हमसे यहाँ पूछा गया है परमेय संख्या, तो हम जानते हैं कि पाई हमारा क्या है, एक अपरिमेय संख्या। अब कैसे है इसके बारे में हम आगे बताएंगे, तो ये तो होगा नहीं, हमको तो परमेय निकालना है। रूट सात भी नहीं होगा क्योंकि ये भी हमारा क्या है, अपरिमेय संख्या है। देखिए सोलह बट्टा पच्चीस है और दोनों रूट में है, तो हम निकाल सकते हैं इसको कैसे, सोलह का क्या हो जाएगा चार, पच्चीस का क्या हो जाएगा पाँच, तो ये बिल्कुल हमारा राइट आंसर है। यहाँ पर देखिए तीन रूट दो, तीन रूट तीन है तो ये भी नहीं निकलेगा, रूट दो ये भी नहीं निकलेगा, तो ये भी हमारा अपरिमेय हो जाएगा। तो परमेय पूछा था तो हमारा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है ना? आ जाइए एक एक क्वेश्चन को देखिए इस तरह से बताएंगे, ठीक है, जिससे आपको पेपर में कहीं दिक्कत नहीं होगा। क्वेश्चन तो यही लड़ेगा सौ परसेंट।
बोला गया है कि 1.34 को परिमेय संख्या के रूप में लिखिए। तो 1.34 को अगर परिमेय संख्या के रूप में लिखेंगे तो इसको कैसे लिखेंगे आप? तो देखिए यहाँ पर क्या करते हैं, दशमलव उड़ाइए तो ये हो जाएगा 134, नीचे आ जाएगा 100। अब इसको काट लीजिए तो काटने के बाद क्या आएगा, देखिए दो से काटिए, दो से हमारा क्या आ जाएगा पचास, दो से काटेंगे तो दो छाक बारह, दो सत्ते चौदह, यानी कि यहाँ आ गया सड़सठ बट्टा पचास। अब देखिए सड़सठ बट्टा पचास कहाँ पर है, अब यहाँ से नहीं कटेगा तो इसको छोड़ देना है। परिमेय का मतलब होता है जो भिन्न में आए, बट्टा के रूप में आ जाए, तो बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी सही हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चार में दिया गया है कि zero point three, zero point, देखिए जीरो पॉइंट टू थ्री और यहाँ पर ऊपर में बार ब्रैकेट दिया गया है, इसको बार ब्रैकेट बोलते हैं। बोला है कि जीरो पॉइंट टू थ्री को परिमेय संख्या के रूप में लिखिए। बिल्कुल शानदार क्वेश्चन है। अब देखिए परिमेय संख्या दोस्तों हम बता दें, जैसे कहीं पर आपको मिल जाए जीरो पॉइंट थ्री उस पर बार ब्रैकेट, तो देखिए जितना संख्या पर बार ब्रैकेट लगा हो आपको क्या करना है, ऊपर वाला एज ऐसे उतार देना है जीरो पॉइंट थ्री। अब उसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको हटाइए, जितना संख्या पर ये रेकरिंग दिया गया है उसको ऊपर लिख दीजिए। और यहाँ पर देखिए जितना संख्या एक संख्या पर है तो आपको एक नौ लिखना है। देखिए ये जो बार ब्रैकेट होता है इसका मतलब हमारा होता है क्या चीज़, नौ होता है। क्या होता है, नौ होता है। ठीक है, तो अब यहाँ पर देखिए दो तीन, यानी दो तीन पर लगाया गया है तो हम क्या बताएं, उसको एज वैसे लिख देना है। और जितना संख्या पर दो संख्या पर लिखा हुआ है तो दो आपको नीचे नौ लिख देना है। तो तेईस बट्टा क्या हो जाएगा, निन्यानवे। तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है ना? एक एक चीज को समझिए, मैथ्स में आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगर ऑब्जेक्टिव में तबाही मचाना है तो आपको समझना होगा। क्लियर ना? चलिए दोस्तों, सर्दी हो गया है, क्या करें, फिर भी काम करना पड़ता है क्योंकि आप लोगों के ऊपर एग्जाम का बोझ है, तो उसको हल्का करने के लिए हमको ये सारा काम करना पड़ता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि निम्न में से कौन परिमेय संख्या है। लीजिए फिर से, आप जानते हैं कि रियल नंबर जो हमारा है वास्तविक संख्या पहला चैप्टर, इसमें आपको परिमेय और अपरिमेय से ढेर सारा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो हम अभी तुरंत बताए हैं कि परिमेय संख्या उसको कहते हैं जो रूट से पूर्ण रूप से बाहर आ जाए। क्या रूट से पाँच हम निकाल सकते हैं? बिल्कुल नहीं निकाल सकते हैं, तो ऑप्शन ए भी हमारा नहीं होगा। दो रूट थ्री को निकाल सकते हैं तो बिल्कुल नहीं निकाल सकते हैं, ये भी नहीं निकलेगा। चार माइनस रूट पाँच को निकाल सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं निकाल सकते हैं, ये भी नहीं होगा। रूट सोलह को, तो रूट सोलह हम जानते हैं कि इसका जो हम रूट से निकालेंगे तो चार हो जाएगा, तो बिल्कुल ये जो रूट से निकल गया यही तो हमारा क्या है, परिमेय संख्या है। दोस्तों अगर क्वेश्चन समझ रहे हैं तो जल्दी से अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। आपको class A to Z class देने वाले हैं एग्जाम तक। क्लियर है ना? सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा, समझ रहे हैं? चलिए तो करते क्या है, एक एक चीज़ को समझने का प्रयास करते हैं।
बोला गया है कि 0.3 का परिमेय रूप में लघुत्तम रूप क्या है। अब वही चीज़ फिर से आ गया, देखिए जीरो पॉइंट हम ये भी आपको बता दिए थे तीन है। परिमेय रूप में लघुत्तम पूछा गया है तो परिमेय रूप में लघुत्तम क्या हो जाएगा, तीन पर रेकरिंग है तो आप क्या क्या करना है, तीन वैसे लिख देना है, और एक संख्या पर लिखा गया है रेकरिंग तो आपको नीचे नौ लिख देना। अब ये कटेगा तो काट लीजिए, एक बट्टा क्या आ जाएगा तीन। अब देखिए ऑप्शन नंबर सी में हमको दिया गया है, क्लियर ना। चलिए तो समझ गए। आ जाइए क्वेश्चन नंबर सेवन को देखिए। बोला गया है कि निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है। बिल्कुल अपरिमेय संख्या हम जानते हैं कि उसको कहते हैं जो संख्या रूट से पूर्णतः बाहर नहीं निकले, रूट से बाहर नहीं निकले वो हमारा अपरिमेय संख्या होता है। तो अब देखिए छत्तीस बट्टा चौंसठ रूट में है तो छत्तीस का क्या होता है छः और चौंसठ का होता है आठ, तो ये ये तो रूट से निकल जाएगा। हमको अपरिमेय पूछा है, इक्यासी को होगा कितना, एक का एक ही रहता है और इक्यासी का नौ हो जाएगा, तो ये भी हो जाएगा, क्लियर। उसके बाद देखिए रूट थ्री बट्टा फाइव है तो थ्री नहीं निकलेगा ना तो पाँच निकलेगा, तो बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए नौ का क्या हो जाएगा, माइनस तीन हो जाएगा, ये नौ तो एज ऐसा ही रहेगा, और उनचास का क्या होगा सात, तो माइनस नौ बट्टा सात, तो ये भी हमारा परिमेय है क्योंकि ये रूट से निकल रहा है। हमको अपरिमेय बोला था तो अपरिमेय हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर ना, समझ रहे हैं ना एक एक क्वेश्चन को। चलिए इसी तरह से समझना है शानदार ट्रिक के साथ, कहीं पर भी झोल नहीं होगा, और इस तरह से आप लोग बहुत अच्छे से मैथ्स के पेपर को सॉल्व करके आइएगा। बोला गया है कि निम्नलिखित में कौन जो है अभाज्य संख्या है। अब देखिए छः हमारा क्या है, भाज्य संख्या है, क्योंकि इसमें हमारा क्या है दो से भाग लगेगा, छः से लगेगा, तीन से लगेगा, दो से तीन से और छः से भी इसमें भाग लग जाएगा, तो ये तो हमारा भाज्य हो गया। अभाज्य संख्या उसको कहते हैं जिसमें केवल एक और खुद के अलावा किसी भी संख्या से भाग नहीं लगे। तो नौ में देख लीजिए, नौ हमारा तीन से भी कटेगा, ठीक है, और नौ से भी कटेगा, तो ये भी हमारा क्या है, भाज्य है। हमको अभाज्य पूछा है, ठीक है। पंद्रह देखिए कितना, तीन से भी कटेगा, पाँच से भी कटेगा, ठीक है, और खुद पंद्रह से भी कटेगा। ग्यारह, ग्यारह देखिए या तो केवल ग्यारह से ही कटेगा, केवल एक से कटेगा, क्लियर ना। तो ये हमारा क्या है, अभाज्य है। ग्यारह जो है, ग्यारह क्या है, अभाज्य है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ को देखिए, काफी शानदार है। बोला गया है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है। जैसे बोला है कि दो परिमेय संख्या के बीच, तो देखिए कोई हम दो परिमेय संख्या लेते हैं, जैसे एक बट्टा दो है और एक बट्टा तीन है। अब इसके बीच में देखिए कितनी संख्या हो सकता है। दोस्तों आप सभी को याद रखना है, इसमें इस बीच में देखिए बहुत सारी ऐसी संख्या है जो आएगी, ठीक है। तो दो परिमेय संख्याओं के बीच हमेशा याद रखिएगा कि अनंत जो है परिमेय संख्या हो सकती है।
जैसे हम बात करें कि एक और दो के बीच कितनी संख्या आ सकती है, तो इस बीच में बहुत संख्या आ सकती है। जैसे मान लीजिए क्या आ जाएगा, एक पॉइंट जीरो एक, एक पॉइंट जीरो जीरो एक, एक पॉइंट जीरो जीरो एक, तो इस तरह से, ठीक है, यानी बहुत सारी संख्या हो सकती है। तो हमेशा आपको ये क्वेश्चन में याद ही रखना है इस क्वेश्चन में कि दो संख्याओं के बीच जो है परिमेय संख्या अनंत हो सकती है। क्लियर ना? ऑप्शन डी हो जाएगा। क्लियर? आ जाइए क्वेश्चन नंबर दस है, बोला गया है कि निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है, ठीक है। तो अपरिमेय संख्या आप सभी को हम फिर से बता दें कि उसको कहते हैं जो रूट से जो है बाहर पूर्ण रूप से नहीं निकले, ठीक है। जैसे देखिए चौंसठ का क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, छत्तीस का छः हो जाएगा, तो ये तो निकल रहा है, तो ये क्या होगा, जल्दी जवाब दीजिए, ये हमारा परिमेय हो जाएगा। इक्यासी का क्या होगा, नौ होगा। उसी तरह से टू पॉइंट फाइव है, तो देखिए इसको हम लिख सकते हैं रूट के अंदर में टू पॉइंट फाइव है तो पच्चीस और दशमलव हटाएंगे नीचे दस, अब इसको काटेंगे पाँचे पच्चीस, पाँच दूना दस, यानी कि ये आ गया रूट के अंदर में पाँच बट्टा दो। क्या ये निकलेगा? नहीं निकलेगा, तो नहीं निकलेगा तो अपरिमेय हो गया, तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब होगा। उसी तरह से उनचास का क्या होता है, आप जानते हैं सात होता है, और नौ का क्या होता है, तीन होता है, तो सात बट्टा तीन यहाँ निकल रहा है, तो ये तो परिमेय हो गया। तो अपरिमेय का भाई क्या हो जाएगा, अपरिमेय, तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही जवाब, ठीक है। आ जाइए क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, बोला है रूट टू जो है एक कैसी संख्या है। दोस्तों हम आपको बता दें कि रूट टू जो है ये एक अपरिमेय संख्या है। अब कैसे है तो ये तो आप लोग समझ गए होंगे, क्योंकि रूट टू ना रूट से बाहर नहीं निकल सकती है, क्लियर है ना। तो रूट टू जो है एक अपरिमेय संख्या होती है, याद रखिएगा, क्लियर। आ जाइए एक एक चीज को बारीकी से समझिए। अगर मैथ्स में आपको हीरो बनना है तो आपको छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान देना होगा, आप आराम से समझिएगा, ठीक है। बोला गया है कि दो या दो से अधिक अभाज्य संख्याओं का मोसो हमारा क्या होता है, मोसो समझ रहे हैं ना, एच सी एफ क्या होता है, H C F, highest common factor, clear. हाँ, तो यहाँ पर दो या दो से अधिक, अब आइए इसको एक शानदार लॉजिक से समझते हैं एग्जाम्पल के माध्यम से, कहीं पर भी दिक्कत नहीं होगा। देखिए ये कैसे होता है, जैसे कि मान लीजिए दो या दो से अधिक अभाज्य संख्या का मौसो, जैसे कि अभाज्य संख्या हम मान लीजिए कि दो या तीन लेते हैं। देखिए दो हमारा जो है सम भी है और अभाज्य संख्या भी है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए जैसे कि मान लीजिए तीन और पाँच लेते हैं तो ये तो अभाज्य संख्या है। देखिए जहां पर हम जिसका एच सी एफ नहीं निकाल सकते हैं, जैसे तीन और पाँच का एच सी एफ नहीं निकलेगा, तो जब कभी भी एच सी एफ नहीं निकलेगा तो उसका एच सी एफ हमेशा एक होता है, क्लियर है ना। इसी तरह से आपको याद रखना है, जैसे तीन और पाँच का निकालेगा एच सी एफ निकलेगा, आप लोग खुद से निकाल लीजिए, क्योंकि एच सी एफ तो आप लोगों को आना चाहिए, ये तो बच्चा वाला है क्वेश्चन। तो तीन और पाँच का एच सी एफ नहीं निकलेगा तो हमेशा हमेशा के लिए बोल रहे हैं, अभी के लिए नहीं, हमेशा बोल रहे हैं कि उसका एच सी एफ हमेशा एक ही होता है, ठीक है ना। चलिए तो ये चीज़ समझ गए। आइए एच सी एफ पर आधारित और क्वेश्चन है उसको हम आगे देखेंगे, ठीक ना। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि दो क्रमिक, दो क्रमिक समझ रहे हैं जो लगातार होता है, दो क्रमिक सम संख्याओं का एच सी एफ होगा।
दो क्रमिक सम संख्याओं का एचसीएफ होगा। तो क्रमिक मतलब यानी कि लगातार एक के बाद जो आएगा वही। जैसे कि मान लीजिए दो और चार ये क्रमिक है। अब आप बोलिएगा तीन क्यों नहीं, तो तीन हमारा सम नहीं है, वो विषम संख्या है, इसलिए तो दो और चार का एचसीएफ क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। आप लोग एचसीएफ निकालिए पहले। अब ऐसा नहीं कि आप लोगों को एचसीएफ भी नहीं आता हो, अगर जिनको नहीं आता है तो कमेंट कीजिए ना, हम आप लोगों को सारा चीज़ क्लियर करेंगे। जैसे देखिए कि हम आगे लेते हैं, छः के बाद क्या आ जाएगा आठ, आप कुछ भी ले लीजिए, इसका एचसीएफ हमेशा जो है दो ही निकलेगा। जैसे आठ के बाद दस, तो इसका एचसीएफ हमेशा क्या निकलेगा, एचसीएफ दो ही निकलेगा। तो बिल्कुल जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी सही जवाब है। आ जाइए क्वेश्चन नंबर चौदह को देखिए, बोला गया है कि निम्नलिखित में कौन परमेय संख्या है। क्लियर ना? देखिए परमेय संख्या तो हम आपको पहले ही बता दिए हैं कि जो रूट से बाहर निकल जाए वो हमारा क्या होता है, परमेय संख्या। ठीक है, तो रूट थ्री निकलेगा नहीं, तो ये नहीं होगा। यहाँ देखिए चार प्लस रूट फाइव में है, रूट फाइव निकलेगा नहीं, सिक्स निकलेगा नहीं। अब यहाँ देखिए रूट टू रूट टू तो कट जाएगा, यहाँ बचेगा दो। अब दो है तो दो को हम दो बट्टा एक तो भी लिख सकते हैं, बट्टा में अगर कुछ नहीं होता है तो एक होता है, ये आप लोग को मालूम होगा। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, परमेय हो जाएगा। क्या हो जाएगा, परमेय हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे, आगे बोला गया है पंद्रह नंबर पाई है। अब काफी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बोला है पाई कैसी संख्या है, तो आप सभी को याद रखना पाई एक अपरिमेय संख्या है। ठीक है, क्या है, अपरिमेय संख्या है। अब ये कैसे है तो इसके बारे में हम आपको अलग से एक वीडियो बनाएंगे, क्योंकि इसमें थोड़ा आपको समझाना होगा पाई के बारे में। देखिए पाई अपने आप में जो है ना एक बहुत ही बड़ा कॉन्सेप्ट है, ठीक है, और इसको समझाने के लिए हमको लगता है कि लगभग पाँच से सात मिनट लग जाएगा, तो यहाँ पर तो नहीं, लेकिन आपको याद रखना है, याद रखना है कि पाई हमारा हमेशा अपरिमेय संख्या होगा। क्लियर है ना? हाँ, कुछ चीज़ है जिसको आपको याद करना होगा, कुछ चीज़ ऐसी होती है जिसको आपको समझना होता है। तो यहाँ पर हम जो बोल रहे हैं आपको ये अभी फ़िलहाल याद कीजिए, अभी समझाएंगे तो फिर आप लोग फंस जाइएगा, तो इसको हम बाद में देखेंगे। तो अभी आपको याद रखना है पाई कैसी संख्या है, जल्दी जवाब दीजिए, पाई एक अपरिमेय संख्या है। क्लियर? सोलह में आ जाइए, रूट थ्री और रूट पाँच कैसी संख्या है? क्या रूट थ्री रूट से बाहर निकलेगी? नहीं। रूट फाइव नहीं, तो दोनों रूट से बाहर नहीं निकलेगी, इसीलिए हमारा ये कैसी संख्या हो जाएगी, अपरिमेय संख्या। ये कैसी संख्या है, अपरिमेय संख्या, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब होगा। क्लियर? आइए क्वेश्चन नंबर सत्रह को देखिए, बोला गया है जीरो से जीरो और पचास के बीच विषम संख्याओं की संख्या है, यानी कि जीरो से लेकर और पचास तक में कितनी विषम संख्या है, ये आपसे पूछा गया है। तो दोस्तों आप लोग इसको लिख भी सकते हैं कॉपी पर, नहीं तो आप देखिए विषम संख्या निकालने के लिए एक आपको कॉन्सेप्ट बताते हैं या ट्रिक समझ लीजिए। इसको करना है जीरो प्लस पचास बट्टे टू, तो जीरो प्लस पचास बट्टे टू यानी पहली संख्या और अंतिम संख्या दोनों को ऐड करना है। तो जीरो और पचास को ऐड करेंगे तो पचास हो जाएगा, दो से डिवाइड करेंगे पच्चीस हो जाएगा भाई साहब। तो देख लीजिए ऑप्शन नंबर बी में पच्चीस दिया गया है। और ये भी आप याद ही रखिएगा, इसको बनाना बिल्कुल भी नहीं है, जो हम कह रहे हैं उसको समझिए। जीरो और पचास के बीच हमेशा याद रखना आपको विषम संख्या जो है पच्चीस होता है। और ये चीज़ आप लोग अपने कॉपी पर निकाल लीजिएगा, जीरो ठीक है एक दो तीन डॉट डॉट पचास तक लिख लीजिएगा और उसमें गिनिएगा कि विषम संख्या कितनी है, तो आपको निकल जाएगा पच्चीस। क्लियर ना? आइए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह है। बोला गया है कि पंद्रह और बीस के लौसो और मौसो का अनुपात क्या है। अब देखिए पंद्रह और बीस का पहले तो हम लौसो निकालते हैं, एलसीएम, तो निकालिए पंद्रह कॉमा बीस, यहाँ से भाग दीजिए। देखिए यहाँ पर हो जाएगा आपका पाँच से लगाइए, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौका बीस, तो यहाँ से कितना निकल गया, पाँच चौका बीस तिया साठ, यानी कि हमारा एलसीएम जो निकल गया वो निकल गया साठ। क्लियर। एचसीएफ की अगर यहीं पर बात करें तो पंद्रह से यहाँ पर देखिए लगाकर यहाँ हो जाएगा तीन पचे पंद्रह और बीस का हो जाएगा हमारा दो दूनी चार पंचे बीस। दोनों में कॉमन क्या है, पाँच पाँच कॉमन है, तो आपका एचसीएफ जो है वो हो जाएगा पाँच। हमसे बोला गया है कि दोनों का अनुपात लौसो और मौसो का रेशियो निकालना है। लौसो हमारा कितना निकला साठ, अनुपात का चिन्ह ये होता है, और एचसीएफ कितना है मौसो पाँच, काट लीजिए पाँच एकम पाँच, बारह पंचे साठ, यानी कि बारह अनुपात क्या हो जाएगा एक। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही जवाब है। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस है आपके सामने। बोला गया है कि निम्न में कौन जो है अपरमय नहीं है। अपरमय नहीं है इसका मतलब क्या, परमय होना चाहिए। तो देख लीजिए दस हमारा निकलेगा रूट से नहीं, ये तो अपरमय है। बोला है रूट चौबीस, ये भी अपरमय है। बोला है अपरमय नहीं है, पैंतीस ये भी अपरमय है। एक सौ इक्कीस नहीं होगा, एक सौ इक्कीस को निकालेंगे तो ग्यारह होगा, क्योंकि ग्यारह गुना ग्यारह एक सौ इक्कीस होता है, तो रूट के अंदर से जब दो ग्यारह को बाहर निकालेंगे तो एक ग्यारह बाहर आ जाएगा, तो एक सौ इक्कीस का वर्गमूल ग्यारह होगा और ये रूट से निकल जाएगा, तो ये हमारा अपरमय नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, आइए आइए ना क्वेश्चन नंबर बीस को देखिए। बोला है दो संख्याओं ए और अठारह का लौसो कितना है छत्तीस और मौसो दो हो तो ए का मान क्या होगा। दोस्तों आपको एक फॉर्मूला याद होगा, एक फॉर्मूला याद होगा कि पहली संख्या, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर हमारा होता है एलसीएम गुने एचसीएफ। ठीक है, ये फॉर्मूला होता है। तो हमको बोला है दो संख्या ए और अठारह है, तो पहली संख्या हम मान लेते हैं ए है और दूसरी अठारह है बराबर। हमको बोला है एलसीएम फॉर्मूला में, ये फॉर्मूला तो आप लोग जल्दी से नोट कर ही लीजिए, मैथ्स का जितना भी फॉर्मूला बताएंगे उसको अलग से कॉपी में लिखते जाइएगा।
मैथ्स को अगर बनाना है तो आपको इसमें फॉर्मूला बनाना ही होगा, नोट्स करना ही होगा। एलसीएम कितना है तो लॉसो बोला है छत्तीस है तो छत्तीस लिख लीजिए गुना। एचसीएफ कितना है दो है तो दो लिख लीजिए। हमको ए निकालना है ना तो यहाँ हो जाएगा अठारह, ये सॉरी ए निकालना है, ये हो जाएगा छत्तीस गुना दो और बट्टे अठारह, काट लीजिए दो नौ अठारह, नौ चौका छत्तीस, कितना निकल गया चार। तो देखिए ऑप्शन नंबर चार कहाँ दिया गया है, ऑप्शन नंबर सी में। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है और इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में आना तय है। तो इसको आप फॉर्मूला को नोट कीजिए, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर एच सी एफ गुना एल सी एम। क्लियर। आइए क्वेश्चन नंबर इक्कीस है और दोस्तों काफ़ी जोर से सर्दी हो गई है, कल से बहुत परेशान है, समझे। तो आप लोगों को आवाज़ भी सुनाई देता होगा, लेकिन करें क्या, काम है तो काम तो करना ही पड़ता है, इसको छोड़ नहीं सकते हैं, समझ रहे हैं ना एक एक चीज़ को। हाँ देखिए क्वेश्चन नंबर बीस और इक्कीस हमारा सेम सेम हो गया तो इसको हम छोड़ देते हैं, इसका आंसर चार होगा, खुद से बनाकर एक बार देख लीजिए। अगला देखिए बाईस नंबर बोला है यदि P तथा Q दो अभाज्य संख्या है। अब मान लेते हैं कि P बराबर हमारा क्या है तीन है और Q बराबर हमारा क्या है पाँच है। आप अपने मन से भी ले सकते हैं, P और Q को अभाज्य बोला है तो आप अपने मन से ले लीजिए ना, कुछ भी सात ले लीजिए, दस ग्यारह ले लीजिए, हमारा अभाज्य है। बोला है उनका मोसो क्या होगा। दोस्तों हम आपको पीछे भी बताए थे कि कभी भी दो अभाज्य संख्याओं का मोसो हमेशा हमेशा याद रखिएगा, हमेशा इसका एच सी एफ जो होता है वो हमेशा एक ही होता है। तो ऑप्शन नंबर डी को टिक कर लीजिए, ठीक है, आपका सही हो जाएगा। क्लियर। तेईस नंबर क्वेश्चन बोला गया है कि निम्न में कौन सी अभाज्य संख्या है। उनतीस, बिल्कुल आपका सही है, उनतीस अभाज्य है। क्यों? क्यों? क्योंकि इसमें केवल एक से और उनतीस से ही भाग लगेगा, ठीक है, इसीलिए अभाज्य संख्या का नियम होता है कि जिस संख्या में एक और खुद के अलावा किसी भी संख्या से भाग नहीं लगे तो वो हमारा अभाज्य संख्या होता है। पच्चीस में तो पाँच से भी लगेगा, पच्चीस से भी लगेगा, एक से भी लगेगा, सोलह में दो से भी लगेगा, आठ चार से भी लगेगा, आठ से भी लगेगा, सोलह से भी लगेगा, पंद्रह में तीन से भी लगेगा, पाँच से भी लगेगा, पंद्रह से भी लगेगा। तो ये सब हमारा क्या है, भाज्य है, लेकिन उनतीस हमारा क्या है, अभाज्य है, और अभाज्य का भाई अभाज्य हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर। आइए अगला क्वेश्चन को देखिए दोस्तों, ये क्लास काफी इंपॉर्टेंट है, जो स्टूडेंट कर लेगा उसको पहला चैप्टर में एक भी ऑब्जेक्टिव में दिक्कत नहीं होगा। बोला गया है 3.27 के ऊपर जो है बार ब्रैकेट दिया गया है, ये कैसी संख्या है? तो दोस्तों याद रखिए ये हमारा अपरिमेय संख्या है। कौन सी संख्या है? अपरिमेय संख्या। अब कैसे है, देखिए यहाँ पर केवल दो संख्या पर लगाया गया है, दो सात पर। इसका मतलब है कि कभी ना कभी ये दोनों संख्या बार बार रिपीट करती होगी इस तरह से, इसीलिए इसको पूरा नहीं लिखने के कारण से इसको शॉर्टकट में लिख दिया है 3.27। ये बार ब्रैकेट ये दर्शाता है कि ये दो और सात जो है ये बार बार रिपीट कर रही है, इसीलिए उसको नहीं लिख के डायरेक्ट इस रूप में लिख दिया है। और अपरिमेय संख्या का नियम होता है कि जो संख्या बार बार रिपीट करे, सॉरी यहाँ पर मिस्टेक हो गया, ये 3.27 जो है ना, ये हमारा परमेय संख्या है, ठीक है। कैसी संख्या है? परमेय संख्या है। अब यहाँ पर देखिए कैसे परमेय संख्या है, ये चीज़ हम आपको बता दिए हैं, क्लियर ना। चलिए, तो ये परमेय संख्या है कैसे, तो इसके बारे में हम आपको बता देते हैं कि जब कभी भी एक ही संख्या बार बार रिपीट करे तो वो हमारा परमेय होता है, और एक ही संख्या अलग अलग रूप में रिपीट करे तो अपरमेय संख्या होता है, ठीक है। तो इस तरह से समझना है आपको। तो 3.27 पर बार ब्रैकेट है, इसका मतलब ये दर्शा रहा है कि दो सात जो है ये बार बार आ रहा है, इसीलिए ये हमारा परमेय संख्या है। क्लियर? आ जाइए अगला क्वेश्चन देखिए, 25 नंबर बोला गया किसी पूर्णांक m के लिए सम संख्या का रूप कौन है। अब दोस्तों आपको बता दें कि सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि पूर्णांक संख्या किसको कहते हैं। देखिए दोस्तों, पूर्णांक संख्या होता है जैसे कि जीरो से लेकर एक दो तीन, इधर डॉट डॉट, इधर माइनस में एक, इधर माइनस में दो, इधर माइनस में तीन, डॉट डॉट, ठीक है। यानी हम कह सकते हैं कि पूर्णांक संख्या जो है इसमें माइनस वाला भी, प्लस वाला भी और एक भी शामिल रहता है। तो अगर हम m बराबर एक ले लें तो ये हमारा कौन संख्या है? पूर्णांक संख्या है। हमको बोला है सम के रूप में होना चाहिए, तो ऑप्शन से चेक करते हैं। अगर हम m के स्थान पर एक देंगे प्लस दो करेंगे तो थ्री हो जाएगा। क्या ये सम है? नहीं, तो ये होगा नहीं। यहाँ पर रखिए, m के स्थान पर एक रखेंगे तो दो एकम दो प्लस एक कितना, तीन हो जाएगा। ये क्या सम है? नहीं। यहाँ दो के स्थान पर अगर एक रखेंगे तो दो इकाई दो होता है, ये हमारा सम है, बिल्कुल सही है, ये हमारा सही हो जाएगा। यहाँ पर अगर मान लीजिए दो को एक से गुना करेंगे माइनस एक करेंगे तो दो में से एक जाएगा एक, ये क्या सम है? नहीं। तो हमसे सम के रूप में पूछा है तो सम के रूप में हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए, और आज का लास्ट क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर 26। बोला गया निम्न में से कौन सा जो है अपरिमेय नहीं है। तो देखिए यहाँ पर अपरिमेय नहीं है तो चौंसठ को निकालेंगे तो आठ हो जाएगा और इक्यासी का नौ हो जाएगा, ये तो हमारा परिमेय है। अपरिमेय नहीं है इसका मतलब परिमेय पूछ रहा है तो ऑप्शन नंबर ए ही होगा। दो रूट थ्री, रूट थ्री नहीं निकल सकता है, इक्कीस बटा पच्चीस नहीं निकल सकता, ये अपरिमेय है। रूट थ्री और रूट टू भी नहीं निकल सकता है, ये भी अपरिमेय है। तो परिमेय केवल यहाँ पर चौंसठ बटा इक्यासी है रूट में। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि वास्तविक संख्या रियल नंबर का जितना भी क्वेश्चन था इंपॉर्टेंट, हम सारा क्वेश्चन करा दिए हैं। और उम्मीद करते हैं इस क्रैश कोर्स को आप लोग एक बार ज़रूर कर लीजिए क्योंकि एग्जाम बहुत नज़दीक है। इसको कर लेते हैं तो मैथ्स में आप लोग 95% आराम से लेकर आएंगे। आप भले कितना भी कमज़ोर क्यों ना हो, एक बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का जो हम लॉजिक बता रहे हैं बनाने का सही तरीका, समय भी कम लगेगा, ध्यान दीजिए समय भी आपको ज़्यादा नहीं लगेगा और कम समय में इस ट्रिक के माध्यम से आप सारा क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है ना? तो जल्दी से अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए दबा के, और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, ताकि आने वाली सभी वीडियो आप लोगों के पास पहुंचता रहे। क्लियर ना? तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। और एक बात, हाँ, मैथ्स में जितना भी क्वेश्चन है एक बार आप लोग खुद से भी इसको रिपीट करिएगा, बनाने का प्रयास करिएगा, तो ये आप लोगों के लिए बेस्ट रहेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।